आज का पाठ है हमारा biskohar Ki mati और इस पाठ की समरी हम यहाँ पर पढ़ेंगे, जिससे कि आपको कम समय में ही पाठ का जो सार है यानी कि जो विषय है यहाँ पर वो हम आसानी से समझ सके और आपके एग्ज़ाम पर्पज़ से जो प्रिपरेशन है वो कम समय में आपको यहाँ पर एक आइडिया दे दे ये चैप्टर की, जिससे कि आपको यहाँ पर पाठ अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो आपको इसमें आइडिया लग जाए कि इसमें किस विषय की चर्चा की गई है। तो आगे बढ़ते हैं और पाठ को समझने की और उसकी समरी को समझने की पूरी कोशिश करते हैं। और साथ ही इस पाठ की लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन आपको ऑलरेडी चैनल पर दे दी गई है और इसके question answer भी, जिसको आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पर विजिट करें और वहाँ पर आपको चैप्टर से रिलेटेड सारी डिटेल्स और जो आपको कंटेंट प्रोवाइड किया गया है एग्जाम पर्पज़ से वो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और यहाँ पर हम शुरू करते हैं, समरी को समझते हैं। जो पाठ है, प्रस्तुत पाठ में लेखक जो है वो अपने गांव तथा वहाँ के प्राकृतिक परिवेश, प्राकृतिक परिवेश का मतलब होता है माहौल, प्राकृतिक नेचर से जुड़ा हुआ जो माहौल है वो ग्रामीण जीवन शैली यानी जो जीवन जीने का जो तरीका है, गांवों में प्रचलित घरेलू उपचार तथा अपनी माँ से जुड़ी यादों का वर्णन करता है। जैसा कि हम सभी के साथ है, हम सभी का कोई गांव है और उस गांव का एक माहौल है, परिवेश है, रहन सहन है, एक जीवन शैली है। वैसे ही जो लेखक है इस पाठ के, उनके भी एक जीवन शैली है, उनका एक गांव है, प्राकृतिक परिवेश है, ग्रामीण जीवन शैली है और गांवों में प्रचलित कुछ घरेलू उपचार जो कि हर किसी की दादी और नानी जो है के साथ जुड़ा हुआ ये जो एक टॉपिक है वो सभी के साथ रहता है। और साथ ही उन्होंने इस चैप्टर में जो है माँ से जुड़ी हुई यादों का भी वर्णन किया है। आगे वो पाठ में जो बताते हैं वो है कोइया के विषय में। कोइया जो कि उनके गांव में देखने सुनने को मिलती है, वो क्या होती है उसकी जानकारी उन्होंने दी है। तो कोइया एक प्रकार का जलपुष्प है। जलपुष्प यानी जल में रहने वाला पुष्प फूल, इसे कुमुद और कोकाबेली भी कहते हैं। शरद ऋतु में जहाँ भी पानी एकत्रित होता है, तो शरद ऋतु की बात है, शरद ऋतु में जहाँ कहीं भी पानी इकट्ठा हो जाए कोइया फूल उग जाता है। शरद की चांदनी में कोइया की पत्तियां तथा उजली चांदनी एक सी ही लगती है। इस पुष्प की जो गंध है यानी जो स्मेल है, खुशबू है, अत्यंत ही मादक यानी मन मोह लेने वाली होती है। तो बहुत ही ज़्यादा खुशबू होती है इसमें। तो कोइया के विषय में लेखक ने क्या बताया, ये एक जल पुष्प है और कहीं पे भी पानी अगर इकट्ठा हो जाए शरद ऋतु में तो वहाँ पर कोइया के फूल जो है खिल जाते हैं। और चांदनी रात में चांदनी की जो रोशनी है वो और जो कोइया है वो एक जैसे दिखते हैं और इसको कुमुद और कोकाबेली भी कहते हैं।
आगे पाठ में बताया जाता है कि लेखक के अनुसार बच्चे का माँ से जो संबंध है वो भी बहुत अद्भुत होता है। बच्चा जन्म लेते ही माँ के दूध को भोजन के रूप में ग्रहण करता है और नवजात शिशु के लिए दूध अमृत के समान होता है। बच्चा माँ से सिर्फ दूध ही ग्रहण नहीं करता, उससे संस्कार भी ग्रहण करता है जो उसके चरित्र का निर्माण करता है तथा उसके व्यक्तित्व का निर्माण भी करता है और उसमें सहायक होता है। लेखक ने पाठ में आगे अपने ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित जो भी बातें बताई हैं, वो तो जो कि एक कॉमन बात है, उसको उन्होंने उसकी तो चर्चा की है, लेकिन एक मुख्य बात जो उन्होंने उठाई है वो बच्चे और माँ के बीच का जो संबंध है, उसमें जो संबंध है वो उसकी उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से चर्चा की है और बताया है कि माँ के लिए और बच्चे के लिए एक दूसरे का होना कितना ज़रूरी है। माँ का दूध जो है किस तरीके से बच्चे का सिर्फ पेट ही नहीं भरता बल्कि उसके संस्कार भी उसी के थ्रू जाते हैं और उसके चरित्र का निर्माण करते हैं और व्यक्तित्व का निर्माण भी करते हैं। चरित्र का निर्माण आप बिहेवियर वाइज दो लोगों को देखिए, एक में आप कहेंगे कि बिहेवियर जो है बहुत ही अच्छा है और आप उस उन बिहेवियर्स को पसंद करते हैं जो एक नॉर्मल एटिकेट्स होते हैं और जो कि अब रेयर हो चुका है। तो अगर वो किसी में दिख जाते तो हम कितना ज़्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं कि कितना अच्छा इंसान है। तो ये सारी चीज़ें जो है चरित्र का निर्माण करती हैं और आपके ओवरऑल कैरेक्टर को डिफाइन करती हैं और ये ऐसे ही बच्चा इकट्ठा करता है। अगली बात जो बताते हैं लेखक कि बच्चा सुबकता है, रोता है, माँ को मारता है। माँ भी कभी-कभी मारती है, फिर भी बच्चा माँ से चिपटा रहता है। यानी कि माँ जब बच्चे को मार देती है, बच्चा जो है माँ से फिर भी चिपटा रहता है। और माँ जो कि बच्चे की छोटी मोटी मार को भी सह लेती है, वो प्रेम ही होता है। बच्चा माँ के पेट से ही गंध स्पर्श भोगता है। बच्चा दांत निकलने पर टीसता है, अर्थात हर चीज़ को दांत से काटता है। और ये सारी प्रक्रिया है जब बच्चा बड़ा होता है और माँ उसको उसका पोषण करती है और इन सब चीज़ों से होते हुए, इस प्रक्रिया से होते हुए गुजरती है। आगे लेखक ने बताया कि चांदनी रात में खटिया पर बैठकर जब माँ बच्चे को दूध पिलाती है तब बच्चा दूध के साथ-साथ चांदनी के आनंद को भी महसूस करता है। अर्थात चांदनी माँ के समान स्नेहदायक होती है, आनंददायक होती है और ममता देने वाली होती है। माँ से लिपटकर बच्चे का दूध पीना जड़ से चेतन होना, यानी कि किसी निर्जीव वस्तु में चेतना को भर देना, यानी मानव जन्म लेने की सार्थकता है। अगर एक बच्चा जन्म लेता है और उसको अपनी माँ का दूध मिलता है तो वो मानव जन्म जन्म लेने की सार्थकता है जो जड़ को चेतन करती है। एक छोटा सा बच्चा जिसमें जान तो होती है लेकिन वो बिल्कुल असहाय है माँ के बिना, बिना सहारे के वो असहाय है और उसको सहारा कौन देता है? बड़ा पालन पोषण करके, बड़ा करके और इस लायक बनाती है कि वो बच्चा जो है बड़ा होके अपने आप को स्वयं संभाल सके। तो ये क्या हुआ? जड़ को चेतन देना और मानव जन्म को सार्थकता देना।
आगे बताते हैं कि बिस्नाथ अभी माँ का दूध पीता था, उसके छोटे भाई का जन्म हो गया और माँ के दूध पर छोटे भाई का अधिकार हो गया। बिस्नाथ का दूध छूट गया। बिस्नाथ को उनके तीन साल होने तक पड़ोस की कसेरिन दाई ने पाला। माँ का स्थान दाई ने ले लिया और यह बिस्नाथ पर अत्याचार हुआ। और इस तरीके से पाठ में आगे बढ़ते हुए जब लेखक माँ और बच्चे के बीच का जो संबंध है उसकी उस ममतामयी स्नेह को और उसका उसके पवित्रता के बारे में जब चर्चा करते हैं तो आगे जब वो बताते हैं कि वो छोटे ही थे, अभी उनको जो माँ का दूध है वो मिलना बहुत ज़रूरी था, तभी उनके छोटे भाई का जन्म भी हो गया। और छोटे भाई के जन्म होने के बाद से उनका अधिकार माँ के दूध पर से हट जाता है, जो उनको एक अत्याचार की तरह लगता है। बाद में उनको कसेरिन दाई पालती हैं और इस तरीके से माँ की जगह जो है उस दाई ने ले ली होती है। और इस तरीके से ये सारी चीज़ें जो है बिस्नाथ को अपने ऊपर अत्याचार की तरह होती हुई दिख रही थी। दिलशाद गार्डन में लेखक बतखों को देखता है। बतख अंडे देने के समय पानी छोड़कर ज़मीन पर आ जाती है। लेखक ने एक बतख को कई अंडों को सेते हुए देखा। सेना का मतलब कि अंडों के ऊपर जब बतख बैठकर उन्हें सेती है, जिससे नरमाहट और गर्माहट पाकर उनमें से बच्चे जो है निकलते हैं, तो वो एक प्रक्रिया होती है अंडों को सेने की। तो इस तरीके से दिलशाद गार्डन में लेखक जो है वो बत्तखों को देखता है और बत्तख जो है अंडे देने के समय पानी छोड़कर ज़मीन पर आ जाती है। बत्तख पानी में घूमती है, लेकिन जब अंडे देने का समय आता है तो वो ज़मीन पर आ जाती है। और लेखक ने एक बत्तख को कई अंडे अंडों को सेते हुए भी देखा था। लेखक को बत्तख जो है वो माँ और तथा मानव शिशु माँ में कई समानताएँ दिखी और इस तरीके से उन्होंने जब बत्तख को बहुत बारीकी से नोटिस किया तो वो बत्तख जो है अपनी माँ की तरह उनको महसूस होती है। जिस प्रकार बत्तख पंख फैलाकर अंडों को दुनिया की नज़रों से बचा कर रखती है, अपनी पैनी चोंच से, सतर्कता से, कोमलता से अपने पंखों के अंदर छुपा कर रखती है, हमेशा निगाह कौवे की ताक पर रखती है, उसी प्रकार मानव शिशु माँ भी अपने बच्चों को दुनिया की नज़रों से बचाती है, उन पर आने वाली मुसीबत को भांप कर उनकी रक्षा करती है। और इस तरीके से जो क्रियाकलाप है बतख के अपने बच्चों को सेने की, उन्हें संभालने की, कौवों से बचाने की, उसको देखकर लेखक को महसूस होता है कि किस प्रकार हमारी माँ भी जो है हमें अपनी दुनिया की बुरी नज़र से बचाने के लिए मेहनत करती रहती है। तो उनको भी जो है बतख को देखकर अपनी माँ जैसी वो महसूस होती है और इससे संबंधित प्रश्न भी आपसे पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। अगली बात लेखक बताते हैं कि गर्मियों की दोपहर में लेखक घर से चुपचाप बाहर निकल जाते थे। लू लगने पर माँ धोती या कमीज से गांठ लगाकर प्याज बाँध देती। लू लगने पर कच्चे आम का पन्ना पिया जाता, आम को भूनकर या उबालकर गुड़ या चीनी में उसका शरबत पिया जाता, उसे देह में लेपा जाता था, नहाया जाता तथा उससे सिर धोया जाता था। और इस तरीके से पाठ में लेखक ने अपने ग्रामीण क्षेत्र में जो घरेलू उपचार प्रयोग किए जाते थे उसकी भी चर्चा की है, जो कि बहुत से लोग जानते हैं इन चर् इन उपचारों को, गर्मी से बचने के जो तरीके आज भी ग्रामीण क्षेत्रों में उपाय इसके किए जाते हैं, सभी जानते हैं, उपयोग कम करते हैं, लेकिन जानते इस विषय में हर कोई हर कोई इस विषय को जानता है कि किस तरीके से गर्मी से बचने के ये घरेलू उपचार जो है बहुत समय से जो है लाभकारी साबित हुए हैं और बहुत लोग इस, इसको जानते हैं। यूज़ आजकल लोग कम करते हैं, लेकिन इस विषय में हर कोई जानता है। आगे लेखक बताते हैं, बिस्कोहर में बरसात आने से पहले बादल ऐसे घिरते हैं कि दिन में ही अंधेरा हो जाता है। बरसात कई दिनों तक होती है, जिसके कारण घर की दीवार गिर जाती है तथा घर धंस जाता है। और बारिश होने पर क्या माहौल होता है बिस्कोहर में, इसकी भी चर्चा यहाँ पर लेखक करते हुए दिखते हैं पाठ में। आगे बताते हैं कि बरसात आने पर पशु पक्षी सभी पुलकित यानी कि खुश हो जाते हैं। बरसात में कई कीड़े भी निकल आते हैं। उमस के कारण मछलियां मरने लगती हैं। पहली बारिश में दाद खाज फोड़ा फुंसी ठीक हो जाते हैं। और ऐसा मानना है ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों का कि पहली बारिश जब होती है तो उसमें नहा लेने से जो दाद खुजली जैसी जो समस्या है, फोड़ा फुंसी जैसी समस्याएं हैं, वो ठीक हो जाती हैं। आगे लेखक बताते हैं कि मैदान, खेतों तथा तालाबों में कई प्रकार के सांप होते हैं। सांप को देखने में डर तथा रोमांच दोनों होता है, यानी सांप को देखकर डर तो लगता ही है, लेकिन रोमांच भी बहुत होता है। डोडाहा और मजगिदवा विषहीन होते हैं, यानी ये सांप के दो प्रकार हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों में इस नाम से जाने जाते हैं। ये विषहीन होते हैं, यानी इनमें विष नहीं होता, जहर नहीं होता। डोडाहा को वामन जाति का मानकर मारा नहीं जाता और घामिन भी विषहीन है। घामिन जो प्रकार बताया गया है सांप का, वो विषहीन है, यानी जहरीले नहीं होते। और जो डोडाहा है उनको वामन यानी भगवान का एक रूप मानकर उनको मारा नहीं जाता है। घेर, कड़ाई, भटिया तथा गोहुअन खतरनाक हैं। अब ये जो सांप के प्रकार बताए जा रहे हैं, नाम बताए जा रहे हैं, ये खतरनाक की लिस्ट में आते हैं, जिसमें से सबसे अधिक गोहुअन जो है खतरनाक होता है, जिसे फैटास भी कहते हैं। और इस तरीके से यहाँ पर उन्होंने सांप की कई प्रजातियों की चर्चा की है, जिसमें से कुछ प्रजातियां जो है विषहीन है, कुछ को यहाँ पर वामन जाति का मानकर मारा नहीं जाता, उन पर प्रहार नहीं किया जाता। कुछ को, कुछ प्रजातियां उन्होंने ऐसी बताई है जो बहुत खतरनाक है और उनसे बचकर रहना होता है। और आगे बढ़ते हुए लेखक बताते हैं कि गांव में लोग प्रकृति के बहुत निकट हैं, यानी प्रकृति से बहुत जुड़े हुए होते हैं गांव में। लेखक के अनुसार फूल केवल गंध ही नहीं देते, दवा भी करते हैं। और लेखक के अनुसार और ग्रामीण क्षेत्र में फूलों के फूलों को उनके सिर्फ रंग से और उनकी खुशबू से आकर्षित होने के लिए ही नहीं जाना जाता, बल्कि उनकी दवाएं भी तैयार होती हैं, क्योंकि गांव में कई रोगों का इलाज जो है फूलों द्वारा ही किया जाता है। फूलों की गंध से सांप, महामारी, देवी, चुड़ैल आदि का संबंध जोड़ा जाता है। गुड़हल के फूल को देवी का फूल मानते हैं। बेर के फूल सूंघने से बर्रे ततैया का डंक झड़ता है। आम के फूल कई रोगों के उपचार में काम आते हैं। नीम के पत्ते और फूल जो है वो चेचक में रोगी के समीप रखे जाते हैं। और इस तरीके से फूल जो है एक दवा का रूप भी लेती है, उसकी चर्चा यहाँ पर पाठ में देखने को मिलती है।
आगे लेखक बताते हैं कि लेखक के गांव में कमल भी खिलते हैं। हिंदुओं के यहाँ कमल पत्र पर भोजन परोसा जाता है। कमल पत्र की पुरैन भी को पुरैन भी कहा जाता है तथा कमल की जो नाल है उसको भसीन कहते हैं। कमल ककड़ी केवल बिक्री के लिए प्रयोग की जाती है। गट्टा कमल बीज खाया जाता है। और इस तरीके से कमल के के जितने भी पार्ट्स हैं कमल के फूल के, उनको किस तरीके के यूज़ में लिया जाता है ये भी लेखक यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं। आगे लेखक कहते हैं कि अपने एक रिश्तेदार के घर लेखक ने एक रूपवती अपनी उम्र, रूपवती यानी कि बहुत सुंदर, अपनी उम्र से बड़ी औरत देखी जिसकी सुंदरता लेखक के हृदय में बस गई। और लेखक ने यहाँ पर एक सुंदर स्त्री का वर्णन किया है जो उसकी उम्र से काफ़ी बड़ी है और उस उनकी, उसकी ये याद सी आ जाती है लेखक को और किस तरीके से उसके सौंदर्य को और प्रकृति के सौंदर्य को जोड़ता हुआ लेखक इस पाठ में चर्चा करते हुए नजर आते हैं। लेखक को प्रकृति के समान ही वह औरत जो है बहुत आकर्षक लगती है। प्रकृति के समस्त दृश्य जो है, जूही की लता, चांदनी की छटा, फूलों की खुशबू में उन्हें वह औरत नजर आने लगी। लेखक को लगा सुंदर प्रकृति नारी के सजीव रूप में आ गई हो। और उस सुंदर स्त्री को देखकर ऐसा लगता है लेखक को जैसे कि जो प्रकृति सुंदरता लिए हुए होती है वो आज एक स्त्री का रूप धारण करके उनके सामने आ गई है। इतनी रूपवती स्त्री जो कि उनकी उम्र से काफ़ी बड़ी औरत थी, वो उनको आज वो इस तरीके से याद करते हैं। लेखक जिस औरत को देखकर समस्त प्रकृति के सौंदर्य को भूल गया, उससे अपनी भावनाओं का इजहार ना कर सका और एक तरीके से लेखक को उस उम्र में ही उस औरत से उसकी सुंदरता पर वो कायल हो जाते हैं और उनको प्रेम सा हो जाता है, लेकिन वो अपनी भावनाओं को इजहार नहीं कर पाते। वह सफ़ेद रंग की साड़ी पहने रहती है, आंखों में कैसी व्यथा लिए दिखती है, वह इंतज़ार करती हुई दिखती है। लेखक के लिए वह हर कला के आस्वाद में वह मौजूद है। लेखक के लिए हर सुख दुख से जोड़ने की सेतु है। सेतु यानी कि ये जरिया है, पुल है। सेतु का मतलब पुल है, यानी जो दो चीज़ों को जोड़े आपस में। इस स्मृति के साथ मृत्यु का बोध सजीव तौर पर जुड़ा हुआ है और इस तरीके से वो याद जो है इनके साथ मृत्यु के बोध यानी मृत्यु के साथ बोध होना, उसकी जानकारी समझ होना सजीव तौर पर जुड़ जाता है। और इस तरीके से पाठ में लेखक जो है बहुत सारी चर्चाएं करते हैं। यहाँ पर कुछ एक दो प्रश्न है जिसको हम डिस्कस करेंगे, पाठ से संबंधित है। प्रश्न नंबर एक, लेखक ने किन आधारों पर अपनी माँ की तुलना बतख से की है? यानी बतख को देखकर उनको अपनी माँ जैसी वो लगती है, जैसे माँ बतख जो है एक माँ के तौर पर दिख रही है, वैसे ही अपनी माँ में भी वो कुछ समानताएं देख रहे हैं। तो वो कौन सी चीज़ें हैं जिससे वो समानता काउंट कर रहे हैं यहाँ पर? लेखक ने बतख माँ और मानव शिशु माँ की तुलना करते हुए कई पक्ष सामने रखे हैं। लेखक को दोनों में कई समानताएं दिखती हैं। पहला, खतरों से बचाना। जिस प्रकार बतख अपने पंखों को फैलाकर अंडों की दुनिया, अंडों को दुनिया की नज़रों से बचा कर रखती है, उसी प्रकार मानव माँ भी जो है वो अपने बच्चों की ढाल बनकर उन्हें दुनिया के खतरों से बचाती है।
दूसरा, सतर्कता और कोमलता से देखरेख करना। जैसे बतख माँ अपनी पैनी चोंच से सतर्कता बरतते हुए बरतते हुए कोमलता से अंडों को अपने पंखों में छुपा कर रखती है, उसी प्रकार मानव माँ जो है वो भी अपने बच्चों को डांट कर मारकर समय पर ध्यान रखती है कि शिशु को नुकसान ना पहुंचे। और अगली जो खूबी दिखती है वो कि आने वाले खतरे को भांपना। बतख माँ की निगाह सदैव कौवे की ताक पर रहती है। मानव माँ भी इसी तरीके से अपने बच्चे पर आने वाले संभावित, जिसकी संभावना हो, ऐसे खतरे को भांप लेती है। तो इस तरीके से खतरे से खतरों से बचाना, सतर्कता और कोमलता से देखरेख, आने वाले खतरों को भांपना, ये सारे, ये जो तीन गुण यहाँ पर लेखक ने बताया है जो बतख में और उसको अपनी माँ में समान दिखते हैं। अगला प्रश्न है, लेखक की प्रकृति, नारी और सौंदर्य संबंधी जो मान्यता है यानी विचार है या दृष्टिकोण है, उसका वर्णन करना है। किस तरीके से वो एक रिश्तेदार क्या है, एक रूपवती स्त्री को देखता है और उन्हीं उनके आकर्षण में पड़ जाता है और फिर वो प्रकृति के सौंदर्य को जानता समझता है ही, और इस तरीके से वो समझता है कि आज प्रकृति जो अपने सारे सौंदर्य को इकट्ठा करके एक नारी का रूप धारण करके उनके सामने है। इतना सौंदर्य उस स्त्री में उनको देखने को मिलता है। लेखक के लिए प्रकृति, लेखक का प्रकृति से गहरा लगाव था। उसे प्रकृति के कई दृश्य अनुपम यानी अनोखे, हृदय ग्राही यानी हृदय यानी दिल ले लेने वाले लगते थे। प्रकृति उसके लिए सौंदर्य का पर्याय थी। पर्याय मतलब उसका पर्यायवाची, जैसे कि एक शब्द के पर्यायवाची शब्द होते हैं यानी कई अर्थ होते हैं, उसके कई शब्द होते हैं, वैसे ही यहाँ पर सौंदर्य भी जो है उनके लिए पर्याय, प्रकृति उसके लिए जो है सौंदर्य का पर्याय बन गई थी। अगला, लेखक की दृष्टि में नारी। लेखक ने अपने गांव में एक रूपवती नारी देखी जिसकी सुंदरता लेखक के हृदय में बस गई। वह भी लेखक को सौंदर्य की प्रतिमूर्ति लगी। अगली बात जो लेखक को लगती है कि प्रकृति और नारी में समानता। सौंदर्य की समानता होने के कारण लेखक को लगा जैसे प्रकृति ही जो है नारी का सजीव रूप लेकर उसके समक्ष आज आ गई हो। प्रकृति के समस्त दृश्यों में जूही की लता, चांदनी की छटा, फूलों की खुशबू आदि में उसे नारी के सौंदर्य का आभास होने लगता है। सौंदर्य के समान धर्म होने के कारण लेखक को प्रकृति और नारी एकाकार होते हुए दिखते हैं। एकाकार यानी एक दूसरे में मिलते हुए दिखते हैं, यानी प्रकृति के सौंदर्य और स्त्री को के सौंदर्य को देखते हैं तो वो दोनों एक से ही लगते हैं। और इस तरीके से प्रकृति के सारे सौंदर्य को एकत्रित करके आज प्रकृति जो है सजीव रूप, जीता जागता रूप लेकर स्त्री का रूप धारण करके उनके सामने आ गई उस स्त्री के रूप में, ऐसा लेखक को लगता है। तो यहाँ पर इस पाठ से संबंधित हमने बहुत सारे जो इन्फॉर्मेशंस हैं यहाँ पे पढ़ी है, समझी है और डिस्कस भी की हैं। तो आपको चैप्टर के लिए line to line explanation, summary और question answer सभी और लेखक का जीवन परिचय भी जो है हमने सब कुछ डिस्कस किया हुआ है। आपको चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको सब कुछ प्रोवाइड किया गया है, ज़रूर विजिट करें जिससे कि आपके एग्ज़ाम जो है उसके लिए अच्छी प्रिपरेशन हो सके, आप अच्छा स्कोर कर सकें। और इसी तरीके से वीडियो आपको हेल्प कर रही है तो ज़रूर इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।